गुल मानिंग आल कैसे हो आप सभी आई होप आप सभी अच्छी होंगे तो जो आज का व्लॉग है वो है एपल हार्वेस्टिंग पर क्योंकि सेब हो गए है तेयार और आज उनकी तुडान होगी तो यह जो बैया है वो लेके जा रहे हैं क्रेट जिनमें से बहरा जाएगा औ और फिर उन्हें पैकिंग के लिए ले जाएंगे हम मशीन में तो चला हुआ है काम तुडान का तो जो सेबों को तोड़ने का काम है यह थोड़ा सा टफ है क्योंकि हर पेड में चड़ना है पतली मोर्च रहनियों पे चड़ना है इतनी तीज हवा होती है तो फिर भी आम अ नीचे तक लाना थोड़ा मुश्किल काम है जीन से वो को तोड़ा गया है और वोने लगाया जा रहा है क्रेट्स में कर दोड़ा मुश्किल कर दोड़ा है कर दोड़ा मुश्किल कर दोड़ा है कर दोड़ा मुश्किल कर दोड़ा मुश्किल कर दोड़ा है क्योंकि बहुत सारे सेव उस टाइम गिर जाते हैं तो फाइनली सेव पहुच गया है जहां पर इनकी पैकिंग होगी और यहां पर हो रही है इसकी अनलोडिंग मुश्किल कर दोड़ा मुश्किल कर दोड़ा है जब हम इसमें सेव लगाते हैं तो इजो इसमें दूर मित्थी लगी होती है जो कि बारिश वगर्गा या फिर हवा के टाइम बदलब जब तुफान चलता है तो इस टाइम जो धूर बगरह होता है जो सेव हम यह अच्छे से क्लीन करके हळगी सेभ देदेगा और इसमें ग्रेडिंग भी खुद होती है बट ऐसा है कि जो डिफेक्टेड सेभ है उसे आपको अपने हाथ उसे हटाना होता है तो ये सेव आपको small, medium, large, extra large या फिर extra small जो भी है ये आपको खुद grade करके दे देगा और जो ये सेव है, machine की जो ये packing है, देखने में ये बहुत ही शानदार है क्योंकि ये आपको पूरा सेव साफ करके दे रहा है तो ऐसा है कि ये सेव हम storage के लिए नहीं रख सकते है storage में हम इसे इसलिए नहीं रख सकते हैं क्योंकि ये जल्दी खराब हो जाएंगे और ये आपको grade करके दे रहा है सेव और यहां से होगी इसकी packing तो ये हो रही है packing और बस मजीन में इतना है कि आपको हर एक एक सेव को हाथों से पकड़ के चेक नहीं करना है वो खुद आपको grade करके दे देगा और बस आपको का काम इतना है कि आप उसे पैक कर दो तो इसके साइड में जो ये फैंस लगे पर है वो इसलिए लगे है कि अगर कोई सेव गिला रह जाता है तो उसे ड्राइ करने के लिए करने करने के लगे है झाल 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 तो ग्रीडिंग हो जुकी है तो अब हो रही है फाइनलिस के पैकिंग झाल तो जुकी है हाथों से बढ़ना मतलब जो हमारा ट्रैडिशनल प्रॉसेस है यहां पर वही है सेम कि हम इसको तोड़ेंगे और एक जगा स्टोर करेंगे तो मैं एक बार फिर बता दूँ कि जो एपल्स है वो है रोजासीय फैमली के और इनका जो साइंटिपिक नेम है वो है मेलस टोमेस्टिका तो जो मेरा पहले वाला व्लॉग है जो मैंने एपल्स के उपर बनाया है उस पर मैंने यह बता रखा है करेंगे तो सेब बढ़ने का प्रॉसेस है हातों से उसमें जो सेब़ और उसमें ग्रेडिंग है यह खुद करनी होती है क्योंकि यह बिलकुल मसिनने के जो अपोजित है 600 और हमेंगी के पैकिन강 मकूद हुगी कर दो दो घ्चिते हुआ से लाग कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करें दो कर दो कर दो कर दो तो पैकिंग कंप्रीट होने के बाद सेबों को लोड किया जाएगा यह तयार है मंडियों में जाने के लिए और जो लास्ट प्रोसेस सेब का वो यह है कि जो बचेवी सीब है उन्हें ऐसे काटके सुखाया जाता है जो कि खाने के लिए भी बहुत टेस्टी होते हैं तो एपल्स का जो पूरा प्रोसेस है ग्रिडिंग पैकिंग और जो हातों से लेकर मशीन तरका जो सफर है वो मैंने आप लोगों को दिखा दिया है तो अब हम चलते हैं वापस गर की तरफ मुझे उमीद है कि आप लोगों को ये व्लॉग पसंद आया होगा तो प्लीज मुझे बताएं कि कैसा लगा आप लोगों को आज का व्लॉग कीप वाचिंग, स्टे सीफ, स्टे हल्दी, बाई बाई